असली polling राइड मुभारक आपको सब बोल वीडियो देखने से पेले लाइब और कमेंट और सब्सक्राइब करना म附 बुलेगा असलाम राइड मुभारक, हामारे तरसे आपको बहुर बहुर बाहुर राइड मुभारक और हम कैसे लग रहे हैं कमेंट क Одतरूर से बताना असलाम अलेकुम कैसे हो आप सब इंशालला सब ठीक होंगे अलहमदलिल्ला हम भी ठीक है तो हमारी और हमारी पुरी फैमिल की तरफ से आप सब को एद बहुत बहुत मुबारक तो एद के दिन है फ्रेंट्स ये दूसरे दिन वीडियो हमरा आ रहा है वाइस ओर करने के लिए सब्सक्राइब करने के लिए दूसरे दिन वीडियो अपलोड कर रहे हैं तो यहां पर लेक हम बना रहा रहे हैं यहां पर तो गुल गुले इद वाले दिन होते हैं आप पिछले साल का भी वीडियो देख लीजेगा फ्रेंट्स गुल गुले भजीये और शीर खुर्मा होत बिरियानी तो यही तरीका है तो हम ऐसी बनाते हैं। इसके बीना तो हमारी इद होती ही नहीं है क्योंकि हमारे बहुत बहुत पुरी फैमिली के फैपरेट है। माशालला आप देख सकते हो हमारे गुलगुले बहुत अच्छे बनते है इसका रेसेपिक पूरा वो डीटियल वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा आप भी देखिए और ज़रूर से बनाएए बहुत अच्छे लगते खाने में बहुत जट पर बन करते हैं कोई भी जब बहुत वक्त जाता है इसको फ्राइग करने के लिए स्यूंटिटी में विखना करके इससे रखना होता है बहुत वक्त चला जाता है किचन में तो कोई बात नहीं जब सब खा पी लेते हैं तो बहुत दिल को खुशी होती है यहाँ पर हमने 5 लिटर का शीर कुर्मा भी बना दिया था शाम तक तो पुरा खतम हो जाता है क्योंकि आसपडोस में भी देना होता है महमान भी आते है तो इस तरह से होता है फ्रेंट दूसरे दिन और बनाना होता है तो ये शिरुकुर्मा हमारा हो चुका था, फटा फट से हमने से बना दिया था, सुबह रख दिया था, तो ये इतना हो चुका है, ओट ओट कर थोड़ा सा कम हो जाता है, और बहुत ही अच्छा लगता है, ओट निकली रखते है न तो घारा घट हो जाता है, वो ठिक हो जाता है मतलब बहुत अच्छा लगता है यहां पर हम बना रहे हैं बिरियानी यह देख लीजिए राइस हमने बॉयल करने के लिए रख दिये थे तो फटा फटा से हम बिरियानी तयार कर लेंगे इद वाले दिन इतने काम होते और अल्लापा का इतना शुकर अदा करें उतना कम है क इद वाले दिन थकान भी नहीं होती है कितना सारा हम काम कर लेते हैं फिर दूसरे दिन थकान हो जाते हैं बस सोते रहे हो सोते रहे हैं इतने नीम से आने लग जाती थकान सी होती है तो यह बिरियानी हमारी तयार हो चुके फिर इस तरह से इतनी मज़ेदार और थोड़ी से यह बनाई थी हमने कोई खाता भी ने महने के रोजे होते हैं और इतना ज्यादा इद वाले दिन खाया भी नहीं जाता है तो थोड़े सी बनाई थी हमने लेकिन बहुत टेश्टी बने थी बहुत अच्छी बने थी माशाला तो हमें सभी के लिए हां पर खाना ही निकार रहे बनाई भी आप शूट है लेकिन इतना नहीं कर पाता है हमें इसाप करना पड़ता है आपके साथ अगर वीडियो शेयर नहीं होता है तो हमारा मनी नहीं लगता है तो यहां पर यह खाना खाने के लिए बैट चुके थे हैं हस्बेट बेटा और बेटी हमने फिर बाद में करने के बार तो फटाफट से सब कुछ यहां पर तयार हो चुका था फ्रेंड्स आप देख लीजिए इतने अच्छी बिरियानी बनी थी माशाला बहुत ही टेश्टी बनी थी बहुत जबर्दस बनी थी तो सभी की यहां पर इद वाले दिन पिरियानी होती है शीर कुर्मा हो कम लोग बनाते हैं हमारे जाव में हर घर में बनते हैं घुलगुले होते ही राट 210 है इसके लिए गुलगुलय भजिए चे जावरे होती है हमारे इक हेट हती होती है ह satisf managed हमारे पूरे Summa at और की पेशन हे है और सभी के हमारे बहुत श्रूबर्ट बहुत बहुत जयाद सारी उनका वक्त हैं जिसे भी महमान की चुईस होती ही सब अपने अपने हिसाब से बनाते है एद वाला दिन बहुत ही खुशी वाला दिन होता है पिर बहुत ज्यादा अच्छा लगता है और बाज्य साल की एद अच्छी है इतनी अची हो आई पाक हम की उतना शुकर करे अतना कम है कि अलहँ म्हाद लिल्ह हम्द लिल्ह सभी की एद क् दिए इतनी सबी के चेहरे के खुशई नहीं देखने मिली ते इतनी खुशई इस बार देखने मिली तो आपक हमेशा ऐसी मुसकान और ऐसी चेहरे हस्ते मुसकुराते रहे आमिन, सुमामिन और सभी की इत बहुत अच्छे से गुजरी है हमें उमीद है सभी की इत बहुत अच्छे से गुजरी है अल्हापक ने इतना अपना करम अपने बंदों पे बना कर रखा है बहुत अल्हापक का हम जितना शुकर अदा करें उतना कम है और हमारी बेटीं हम अहां पर आस पड़ोस दे रही थी तो हम तोड़ा से शीरिकुर्मा और गुल-गुले इस तरह से आस पड़ोस में भी देते हैं और ठोड़ा दी थोड़ा न बरने में डाल कर देते हैं तो बस यही होता है यह दो आले दिन परिंसद और कितना अच्छा लगता है अना बहुत धी खुशी मतलब दिन जाता है पता ही नहीं चलता। बहुत अच्छा खुशी का दिन होता है Allपाक, सब भी की चह्रे पर खुशिया थे, एतना अच्छा लगा देकर बहुत ज्यादा खुशी हो गई, खुशी दूगनी हो चुकि Allah पाक, ने उतनी खुशी आधा सब भी बता है, किसी की चह्रे पर ऐसा नहीं है कि खुशी नहीं बे ख् traffित गनने जशहỏi जचा करोड़ू को कि दूख Յज ज़ि भी ज़िए एक्ना कम आवफ मुप्त खुशिय एक जषूहा आए मिल कि दूटस और हमयाले बहुत आए जये जर्क Hugin आपा जाए काममा शुर्द कि आप लोगों के सब्धाइड करना हम थेमान से मिलते हैं, एकमानसे मिलते हैं वीडियों गई ऑना घाया है, आप लोगों को थे सब्सक्तार तो आपके प्लीड को थे इस ईकड़ारा को तै किया हुंकि आपके एक Moreden How do it, T जरूर से कमेंट किया करें वीडियो पसद आती है तो इसको लाइक भी जाते जाते कर दिया करें और प्यार से सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो आपको अच्छे ब्लोग प्यारी प्यारी रेसिपी हमारे चैनल पर देखने मिलेगी और यहां पर आप देख सकते हो फ्रेंट आपको खाते पिते रहते हैं लेकिन फिर बिंगु शीर फिरमा इतना पसंद होता है फिर भी यह ऐसी करते हैं तो यहां पर देख लिए हमारे देवर की बेटी आपको सलाम कर रहे हैं बाहर का नजारा आई हमारे घर के यह हमारी बेटी यह दूसरे दिन वाला वीडियो है थोड़ा सा शूट किया था हमने तो बिल्कुल भी वाफ नहीं होता है ना फिर उसकितने बिजी होते हैं और हमारी हेल्प करने के लिए कोई है इने बेटी कर लेती है थोड़ा बहुत बाहर रहता है थोड़ा बहुत कर लेता है और यह हम चले गए थे देवरानी और जिठ खाना कहा रहते हैं देवरानी जी ठानी हम बहुत अच्छे से रहते हैं प्यार महबह से रहते हैं और बहुत करीब करीबी है तो सब काम होने के बाद हम जाते हैं मिलने के लिए तो भी न खाय के आनी नहीं देते हैं तो यहीं तक अथा वीडियो फिरंट्स कैसा लगा कमें करके जरूर बताना, आपके कमेंट का बेजबरी से इंतिजार होता है, औरेश ज़्रग पिछले साल भी हमने आप अपके साथ किया है, वियूस ज़्यादा नहीं आते हैं इसके लिए मन नहीं करता है, लेकिन क्या करें, आपके साथ जर तक वीडियो हमारा जाना ही चाहिए तो क्या करें पिरंस एकादस ही हो चुकी है आपके साथ जूड़ने के लिकिन आप लोग हमारे साथ नहीं जूड़ रहे हो तो फलीज ठोड़ा सा प्यार दीजिए आप हमारे साथ जुड़ी रहिए आप कैसे वीडियो हमारे देखना चाहते हो कैसे ब्लोग देखना चाहते हो कमेंड में बताइए तो चलिए मिलते हम बहुत जल इंशालला तब तक अपना और अपने फैमिली का बहुत सारा ख्यार लगिए हमें अपने दुआओं में याद रखी वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया जजाक अल्ला